गुड मोर्निंग यूकेजी कलास प्यारे बच्चों आप लोग साकुसल होंगे हम लोग हिंदी में रिविजन खतम कर चुके थे फिर भी बच्चों मैं आप सबों को फिर से आउर एक बार रिविजन करने के लिए सिखाने जा रही हूं आप सबों को आप लोग अपना कोपी लेंगे और हम लोग साथ में कारिया करेंगे ठीक है प्यारे बच्चों देखे आप लोग यहां पर मैं लिखी हूं रिविजन वर और इधर लिखी हूं डेट ठीक है आप लोग भी अपनी कोपी में इसी प्रकार लिखेंगे पहला नंबर में कहा जा रहा है खाली अस्था भरो शब कोई आप लोग अपना कोपी में लिखेंगे और एक साथ हम लोग अभी इसको बनाएंगे ठीक है चलिए बच्चो लिखें का फिर आगे देखिए लिखा हुआ है आ, खालियस्थान, खा, ला में बड़ी की मात्रा तो प्यारे बच्चों, आप लोग अपनी कोपी में लिखेंगे यहाँ पर आ, खालियस्थान में लिखेंगे ओ, ठीक है? ओ, खली, ठीक है, आगे देखो, खा नमबर गहा फिर इधर खालियस्थान दिया गया है बच्चों, तो खालियस्थान में लिखेंगे आड़ा में बड़ी की मात्रा, घड़ी, ठीक है आगे गा नमबर खालियस्थान का ता में आ की मात्रा, रा में आ की मात्रा है, ठीक है तो खालियस्थान में लिखेंगे ए ठीक है एक तारा ठीक है आगे गा नमबर खालियस्थान नाका तो खालियस्थान में लिखेंगे आए ठीक है आएनक आगे आगा नमबर आ में अनुस्वर गा में बड़ियू की मात्रा लियास्थान तो इसमें क्या लिखेंगे बच्चो रा ठीक है अंगूर आप लोग समझ गए है ना आगे दूसरे नमबर देखें बच्चो समान वर्ण को चुन कर लिखो का नमबर यहाँ पर देखो ओ दो जगे है ना ओ समान वर्ण है तो इधर लिखेंगे ओ ठीक है आगे खा नमबर इधर खालिया स्थान में क्या लिखेंगे ए ठीक है आगे गा नमबर आओ ए ओ आओ आओ अंगूर इधर क्या लिखेंगे आओ ठीक है आओ समान वर्ण है आओ ठीक है आगे गा नमबर का अंगा गा चा का समान वर्ण इसमें काउन है बच्चो का तो इहाँ का लिखेंगे ठीक है आगे अंगा नमबर गा का गा चा अंगा समान वर्ण क्या है बच्चो गा तो इहाँ लिखेंगे गा ठीक है बच्चो बच्चो मैं आप समों को इतना ही रिविजन कराती हूं धनियवाद झालवाद